नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका heart and mind power YouTube channel पर। दोस्तों आ गया हूं आपके लिए general knowledge की एक और वीडियो के साथ। तो वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लो। तो चलिए दोस्तों जल्दी से लाइक करो, शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, भारतीय सेना का निर्माण कब हुआ था? भारतीय सेना का निर्माण कब हुआ था? चार ऑप्शन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दिखाए जाएंगे, पांच सेकंड का टाइम है आपके पास, सही आंसर आपने गेस करना है। और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1847 में, 1847 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी भारत में सबसे पुरानी चट्टान है? इनमें से दोस्तों कौन सी भारत में सबसे पुरानी चट्टान है? चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, सही आंसर गेस करो दोस्तों। और इसका सही आंसर हो जाएगा option A Shivalik, option A Shivalik. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बाबर की पुत्री का नाम क्या था? बाबर की पुत्री का नाम क्या था? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। और सही आंसर हो जाएगा option A is Gulbadan Begum, option A is Gulbadan Begum. Next है, औरंगजेब का मकबरा कहां पर है? औरंगजेब का मकबरा कहां पर है? चार ऑप्शन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, सही आंसर गेस करना आपने। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी औरंगाबाद। औरंगाबाद में है औरंगजेब का मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानीपत का दूसरा युद्ध किसके बीच हुआ था? पानीपत का दूसरा युद्ध किसके बीच हुआ था? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अकबर और हेमू, अकबर और हेमू के बीच हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। नेक्स्ट है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किस सन में हुई थी? भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किस सन में हुई थी? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और सही आंसर है option D 1526, option D 1526 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। तो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए बाबर। बाबर भारत का प्रथम मुगल शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्रमा के आंतरिक भाग की परछाई को क्या कहा जाता है? चंद्रमा के आंतरिक भाग की परछाई को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी।
और सही आंसर है दोस्तों option B Umra. Option B is Umra कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रविंद्रनाथ टैगोर का जन्मदिवस किस तारीख को मनाया जाता है? रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्मदिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। और सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 9 मई। 9 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंदिर में फोटो और वीडियो बनाने पर रोक लगाई गई है? दोस्तों किस मंदिर में फोटो और वीडियो बनाने पर रोक लगाई गई है? चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, सही आंसर गैस करना आपने। और सही आंसर है ऑप्शन डी स्वर्ण मंदिर। ऑप्शन डी स्वर्ण मंदिर, जिसको गोल्डन टेम्पल भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी राजभाषाएं वर्णित है? इस समय भारतीय संविधान में कितनी राजभाषाएं वर्णित है? चार ऑप्शन है दोस्तों, सही आंसर गैस करना आपने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसका सही आंसर है option B 22। Option B is 22 राजभाषाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूरजकुंड मेला कहाँ आयोजित होता है? सूरजकुंड मेला कहाँ आयोजित होता है? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। और इसका सही आंसर हो जाएगा option B Faridabad. Option B Faridabad. बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस शताब्दी में प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई थी? किस, किस शताब्दी में प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई? चार ऑप्शन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। और सही आंसर है ऑप्शन बी पंद्रहवीं शताब्दी में। पंद्रहवीं शताब्दी में प्रिंटिंग प्रेस की खोज हुई थी। नेक्स्ट है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। और सही आंसर है दोस्तों option A Gulbadan Begum. Gulbadan Begum. Next question है हमारा, भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई? भारत तक जो समुद्री मार्ग है उसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? चार ऑप्शन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुर्तगालियों द्वारा। पुर्तगालियों द्वारा खोज की गई थी। नेक्स्ट है, चौरी चौरा कांड की घटना कब घटित हुई? चौरी चौरा कांड की घटना कब घटित हुई? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर ऑप्शन डी। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वर्ष 1922, 1922 में। नेक्स्ट है, पीतल पर मीनाकारी की कला का संबंध किससे है? पीतल पर दोस्तों जो मीनाकारी की कला करते हैं, मीनाकारी कहते हैं, उसकी कला का संबंध किससे है? ऑप्शन पढ़ो और सही आंसर गैस करो दोस्तों।
और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जयपुर और अलवर से। जयपुर और अलवर में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम धर्म में किस अंक को शुभ माना जाता है? दोस्तों मुस्लिम धर्म में कौन सा अंक है जिसको शुभ माना जाता है? चार ऑप्शन है, सही से ऑप्शन पढ़ो और सिंपल आसान सा क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन बी सात सौ छियासी, सात सौ छियासी को माना जाता है। नेक्स्ट है, विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? टावर ऑफ विक्ट्री का निर्माण। तो चार ऑप्शन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राणा कुंभा। राणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सही आंसर गेस करो इसका क्या है। और इसका सही आंसर है option A Chittorgarh. Option A Chittorgarh में। सो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर प्रेस करना, ऐसी ही वीडियो।